Hi friends, welcome to Rekha Sanju kitchen corner. Friends, आज हम बनाएंगे गाजर के एकदम टेस्टी सैंडविच। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने ले ली है चार गाजर। इनको अच्छे से धोकर छीलकर साफ़ कर लिया है और इस तरह से ग्रेटर की हेल्प से हम सारी गाजर को ग्रेट कर लेंगे। तो देखिए, हमने सारी गाजर को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। इसे हम साइड करेंगे और स्टफिंग बनाने के लिए हमने ले लिया है टमाटर, हरी मिर्ची और अदरक का पेस्ट। दो प्याज हमने बिल्कुल बारीक काट कर लिए हैं और थोड़ा सा हरा धनिया लिया है बारीक काट कर। तो चलिए सबसे पहले फ्राइंग पैन को हम गरम कर लेंगे और इसमें डाल देंगे दो चम्मच तेल। देखिए, हमने इसमें दो बड़े चम्मच तेल डाल लिया है। तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। तो देखिए, तेल अच्छे से गर्म हो गया है। हमने इसमें डाल दिया आधा चम्मच जीरा और साथ में ही हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज और मीडियम आंच पर इस प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन करेंगे। देखिए, लगातार चलाते हुए इस तरह से प्याज को बिल्कुल अच्छे से भून लेना है ताकि इसका बढ़िया सा टेस्ट आए। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज बिल्कुल एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। आधा चम्मच हमने इसमें डाल दिया धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें हम डाल देंगे टमाटर, अदरक, हरी मिर्ची का जो पेस्ट बनाकर हमने रखा है। अच्छे से मिक्स करेंगे। आधा चम्मच हमने इसमें डाल दिया लाल मिर्ची पाउडर। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को धीमी धीमी आंच पर अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, टमाटर बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच garam masala और आधा चम्मच हमने इसमें डाल दिया जीरा पाउडर। इससे बढ़िया सा टेस्ट आएगा स्टफिंग में। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच फ्रेश मलाई और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, मलाई से स्टफिंग में एकदम रिच टेस्ट आएगा। इसे धीमी आंच पर थोड़ी देर पकने देंगे और हमने जो गाजर ग्रेट करके रखी है वो इसमें ऐड कर देंगे। सारे मसालों को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स करके अब हम इसे बस दो मिनट के लिए बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर पकाएंगे। दो मिनट पकने के बाद ही ये स्टफिंग बिल्कुल तैयार हो जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमने इसमें ऐड कर दिया बारीक कटा हुआ हरा धनिया और सैंडविच के लिए गाजर की स्टफिंग बिल्कुल बनकर तैयार है। इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। अब हमने ये वाइट ब्रेड ले लिए हैं। आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड से भी सैंडविच बना सकते हैं। गाजर की जो हमने स्टफिंग बना के रखी है, इस तरह से ब्रेड पर स्प्रेड करेंगे और दूसरा ब्रेड उस पर रखेंगे और बारी बारी से इसी तरह से सारे ब्रेड में स्टफिंग कर लेंगे। और ब्रेड को अच्छे से स्टफ़ करके साइड करेंगे। अब हमने कढ़ाई को गर्म कर लिया है और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा देसी घी, अच्छे से स्प्रेड करेंगे। और इसमें हमने जो ब्रेड स्टफ़ करके रखे हैं इस तरह से रख देंगे और मीडियम आंच पर इसे दोनों साइड से अच्छे से घी लगाकर सेक लेंगे और एकदम crispy sandwich बनाकर तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसे तवे पर भी बना सकते हैं। देखिए इस तरह से दबाकर अच्छे से सेक लेंगे। एक साइड से बिल्कुल अच्छे से सिक जाए तो इस तरह से पलट कर दूसरी साइड से सेक लेंगे। तो देखिए सैंडविच एकदम बढ़िया से सिक चुका है और एकदम क्रिस्पी बना है। इसी तरह से बारी बारी से सारे सैंडविच बनाकर तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस इजी रेसिपी से आप भी एकदम टेस्टी और हेल्दी सैंडविच बनाएं और इंजॉय करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.